Hello and welcome to my English class. I am Vicky Bhardwaj. In this video, we will start learning about article writing. Article writing is an important topic but some students find it very difficult to write article. तो मैं आज आपको Article writing की मार्किंग स्कीम, फॉर्मेट, एग्जाम्पल और आर्टिकल लिखते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है जिससे एग्जामिनर आपके मार्क्स ना काट सके, ये मैं आपको बताऊंगी। लेकिन इससे पहले if you not like and subscribe my channel तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सभी लेसन्स और ग्रामर टॉपिक्स की वीडियोस आपको इसी चैनल में मिल जाएंगे। So please subscribe my channel. Article writing start करने से पहले मैं आपको Article writing की मार्किंग स्कीम बताऊंगी, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर आपको पता होगा कि किस चीज़ को लिखने से आपको कितने मार्क्स मिलेंगे तभी आप उसे बेटर वे में लिख पाओगे। Article writing में सबसे पहले आपका आता है फॉर्मेट। फॉर्मेट में आपको टाइटल लिखना होता है जो टॉपिक से रिलेट करता होना चाहिए। उसके बाद आपको आर्टिकल लिखने वाला यानी राइटर का नेम बाय लगाकर लिखना होता है, यानी पहले आपको बाय लिखना होता है, बी वाई बाय लिखना होता है और उसके बाद राइटर का नेम लिखना होता है। इस तरह से आप आर्टिकल का टाइटल और बाय लगाकर राइटर का नेम लिखते हो तो आपको वन मार्क मिलता है। फिर आता है आपका कंटेंट। कंटेंट आपका फोर मार्क्स का होता है। कंटेंट में आपको अपनी टॉपिक की प्रेजेंटेशन करनी होती है। उसके बाद आपका आता है एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन जो है वो आपका फाइव मार्क्स का होता है, जिसमें grammar accuracy, relevant words and spelling mistakes के आपके 2.5 मार्क्स होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पेलिंग मिस्टेक्स करते हो तो भी आपको घबराना नहीं है, क्योंकि एग्जामिनर आपके 2.5 मार्क्स से ज़्यादा नहीं काट सकता। अगले आपके 2.5 मार्क्स होते हैं कंसिस्टेंसी और सिग्निफिकेंस ऑफ आइडियाज़ और स्टाइल्स के, यानी आपके वर्किंग स्टाइल के। आपने किन किन स्टेटमेंट्स को लिखा है, कितने कोट्स डाले हैं, आपने कितने थॉट्स डाले हैं, आपने जो स्टेटमेंट्स लिखी हैं उसे आपने किस तरीके से ड्राफ्ट किया है, यानी उसे किस तरीके से एक्सप्लेन किया है, आपने क्या-क्या रेलिवेंट डेटास को यूज़ किया है। इस तरह से आपके आइडियाज़ एंड स्टाइल के आपको 2.5 मार्क्स एग्जामिनर देता है और आपका पूरा आर्टिकल 10 मार्क्स का हो जाता है।
Article writing लिखने से पहले आपको कुछ की पॉइंट्स को ध्यान में रखना होता है। ये की पॉइंट्स हैं टाइटल और हेडिंग मस्ट बी कैची और अनअट्रैक्टिव। आपका जो टाइटल और हेडिंग है ये अट्रैक्टिव होना चाहिए ताकि एग्जामिनर आपके टाइटल को देखते ही आपसे इम्प्रेस हो जाए। Title must be short and related to the topic. आपका जो टाइटल है छोटा होना चाहिए, थ्री टू फोर वर्ड्स में ही होना चाहिए और टॉपिक से रिलेटेड ही होना चाहिए। Article writing must be written in three to four paragraphs. Article writing जो है थ्री टू फोर पैराग्राफ्स में ही लिखी जाती है। Expression of thoughts, ideas and information should be relevant to the topic. आप जो भी आइडियाज या थॉट्स या इंफॉर्मेशन वहाँ पर टॉपिक में लिख रहे हो वो टॉपिक से रिलेटेड ही होना चाहिए। Organise your ideas in sequence. अपने आइडियाज को सीक्वेंस में ऑर्गेनाइज करना चाहिए, एक बात की कनेक्टिविटी दूसरे के साथ जुड़नी चाहिए। Let's see the format and learn how to write article writing. Student, सबसे पहले आपको टाइटल या हेडिंग लिखना होता है। अगर आपको क्वेश्चन में टाइटल गिवन है तो आप उसे टॉप के मिडल में आप उसे लिख दोगे। अगर आपको क्वेश्चन में कहा जाता है कि आप एक सूटेबल टाइटल दो तो आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होता है और सोच समझकर आपको टाइटल लिखना होता है। टाइटल या हेडिंग के बारे में आपको दो बातें जरूर ध्यान में रखनी चाहिए। फर्स्ट is कि title must be an attractive, ये बात मैंने आपको पहले ही की पॉइंट्स में बता दी है। और second thing, you can write the first letter of a word in capital except preposition. Suppose आपका टाइटल है पॉल्यूशन एंड सोल्यूशन पर, तो आप पॉल्यूशन का पी और सोल्यूशन का एस कैपिटल में लिख सकते हो, पर ए क्योंकि प्रेपोजिशन है तो आप ए को स्मॉल लेटर में ही लिखोगे। Second thing is title must be short and relevant. Three to four words में ही आपका टाइटल होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, और टॉपिक से रिलेट करता ही आपका टाइटल होना चाहिए। टाइटल या हेडिंग लिखने के बाद आपको राइटर का नेम लिखना होता है। राइटर के नेम से पहले आपको बाय लगाना होता है और फिर राइटर का नेम लिखना होता है। क्वेश्चन में ये कहा जाता है कि you are lavish और लावण्या, जो भी वहाँ पे नेम दिया हो तो नेम से पहले आप बाय लिख दोगे और फिर लविश या लावण्या या जो नेम वहाँ पे दिया हो एक्स वाई जेड आप उसे राइट हैंड साइड में लिख दोगे। अब हमें एक लाइन लीव करनी होती है और next part is our content. Article writing कम से कम थ्री पैराग्राफ इसमें होने चाहिए। पैरा वन में हमारा इंट्रोडक्शन होता है। पैरा वन में हम टॉपिक की ब्रीफ इंट्रोडक्शन देते हैं। जिस टॉपिक को हम लिख रहे होते हैं एक्चुअली हम उस टॉपिक के बारे में बताना होता है कि वो टॉपिक है क्या।
स्टूडेंट, ये पैराग्राफ जो है ये फोर टू सिक्स लाइन तक होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपको जो भी पता है उस टॉपिक से रिलेटेड आपको अपने सिंपल सेंटेंसेस में अपनी लैंग्वेज में लिखना होता है। इसमें हम कोट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। सपोज आप आ, का टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग पर आपका टॉपिक है, तो आप स्टार्टिंग में ही कोट्स लिख सकते हो, जैसे climate change increasingly poses one of the biggest long term threats to investment. उसे जब आप कोट्स लिख दोगे तो उसे आप इन्वर्टेड कॉमा में कर दोगे। या फिर सपोज किया आपका जो टॉपिक है पॉल्यूशन है, तो आप पॉल्यूशन पर कोट्स लिख दोगे, जैसे be a part of the solution not a part of the pollution, और उसे आप इन्वर्टेड कॉमास में कर दोगे। इससे आपके एग्जामिनर पर आपका एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। और हम जो है अब ये जो है फर्स्ट जो पैराग्राफ होता है ये कंप्लीट हो जाता है और इसके बाद हमें एक लाइन को लिव करना होता है। Second paragraph is the body of the article. इस पैराग्राफ में हम टॉपिक का एनालिसिस करते हैं। बॉडी ऑफ द आर्टिकल लिखते समय हम टॉपिक को ध्यान में रखते हुए कुछ पॉइंट्स को हमें लिखना होता है, जैसे types, causes and effects, advantages, disadvantages, consequences and related information अगर कोई भी है आपके पास तो। अब स्टूडेंट्स हर आर्टिकल में ये सारे पॉइंट्स हो लिखना ये कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे ग्लोबल वार्मिंग का अगर आपका टॉपिक है तो हम पहले ग्लोबल वार्मिंग के कॉजेज बताएंगे और फिर उसके हम इफेक्ट्स बता सकते हैं। कॉजेज मीन्स कारण और इफेक्ट्स मीन्स प्रभाव। If article is on the pollution, तो हम पॉल्यूशन के टाइप्स लिख सकते हैं और पॉल्यूशन से होने वाले कॉजेज, इफेक्ट्स और कॉन्सिक्वेंसेस भी हम बता सकते हैं। If article is on drug addiction, तब हम ड्रग एडिक्शन के बैड इफेक्ट्स और उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताएंगे। ड्रग एडिक्टेड जो आदमी है कुछ भी कर सकता है, तब वो मर्डर भी कर सकता है, चोरी भी कर सकता है, तो ये सारी बातें हमें सारी उसमें एक्सप्लेन करनी पड़ेंगी। सपोज आपका टॉपिक है is on the Swachh Bharat Abhiyan, तब हम इसके एडवांटेजेस लिख सकते हैं क्योंकि इसके तो कोई डिसएडवांटेजेस हो ही नहीं सकते। अगर आपका टॉपिक है सपोज किया इंटरनेट पे है, तो हम इसके बैड इफेक्ट्स और बैड पॉइंट्स और गुड पॉइंट्स बता सकते हैं। इस तरह से हमारे पास जो है टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई हमारे पास इंफॉर्मेशन है, कोई हमारे पास डेटा है, तो भी हम यहाँ पर लिख देंगे। इस तरीके से हम इन सब बातों को अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब हमारा पैराग्राफ थर्ड आता है कंक्लूजन का, जिसमें हम अपने टॉपिक को सम अप करते हैं। कंक्लूजन में हम रेमेडियल स्टेप्स लिखते हैं, यानी प्रॉब्लम को समाप्त करने के उपाय बताने होते हैं इसमें, और हम कुछ सजेशंस भी दे सकते हैं ताकि फ्यूचर में उन सजेशन को इम्प्लीमेंट किया जा सके।
अगर हमारा आर्टिकल जो है ग्लोबल वार्मिंग में है तो हम उसमें कुछ रेमेडियल पॉइंट्स बता सकते हैं जिससे कि ये प्रॉब्लम रुक जाए, या फिर हम कुछ सजेशंस दे सकते हैं। इस तरह से हम एक होप के साथ Article writing को सम अप करते हैं। से हमारा जो है आर्टिकल ऑफ राइटिंग का टॉपिक जो है थ्री पैराग्राफ्स में डिवाइड हो जाता है। First is introduction, second is content and third is conclusion. Student, इस तरह से हमें टेन मार्क्स का Article writing जो है कंप्लीट करना होता है। क्योंकि Article writing करने में ज़्यादा सोचना पड़ता है, तो मेरी आपको यही एडवाइस है कि एग्ज़ाम में पहले आप दूसरे क्वेश्चंस को कर लो और लास्ट में Article writing आप लिखो। और स्टूडेंट्स, ये था article writing. Thank you students.